नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों आप लोग देख रहे हैं, हम लोग पाइथन की सीरीज में बात कर रहे हैं और पाइथन की सीरीज में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली है। जैसे अभी रिसेंटली हम लोगों ने पढ़ा था लूप, लूप के बारे में जानकारी हम लोगों ने ली थी। लेकिन आज हम लोगों को जो पढ़ने वाले हैं वो हमारा दोस्तों स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग के बारे में हम लोग देखेंगे। आज हम लोग पूरा स्ट्रिंग पढ़ेंगे कि स्ट्रिंग क्या होता है, स्ट्रिंग कैसे यूज होता है, स्ट्रिंग के एग्जाम्पल्स क्या क्या होते हैं। तो दोस्तों हम लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि मित्रों हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे कि स्ट्रिंग क्या होता है। पहली बात तो जान लीजिए, स्ट्रिंग एक कॉमन डेटा टाइप होता है। ये क्या है? एक स्ट्रिंग हमारा जो है वो कॉमन डेटा टाइप होता है। और common data type, data type क्या होता है भाई? कंप्यूटर लैंग्वेज में हमारे डेटा टाइप पाए जाते हैं। डेटा टाइप पढ़ाऊंगा एक बार तो आप लोग जान लीजिएगा डेटा टाइप क्या होता है। बाकी ये समझ लीजिए कि स्ट्रिंग क्या होता है, एक कॉमन डेटा टाइप होता है। दूसरी बात मैं बताऊं कि एक से ज्यादा कैरेक्टर्स का सीक्वेंस होता है। ये क्या होता है? जैसे बहुत सारे कैरेक्टर्स जो है वहां पे अवेलेबल्स होते हैं। जैसे कि हम लोगों ने बताया कि, अ, स्ट्रिंग में हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, बहुत सारी चीजें दे सकते हैं, ठीक है। तो एक से ज्यादा कैरेक्टर्स का ये सीक्वेंस होता है। दूसरी बात आपको मैं बताऊं, तीसरी बात है कि सिंगल कोटेशन मार्क और double quotation mark that are same. जैसे मान लीजिए क्या है भाई, हमने यहाँ पे दिया क्या, हमने सिंगल कोटेशन मार्क दिया और यहाँ पे लिखा ratnakar, ठीक है। तो ये और हमारा ये, जैसे हमने दिया यहाँ पे क्या, अ, डबल कोटेशन मार्क दिया, डबल कोटेशन मार्क दिया, तो अगर हमने ये single quotation double quotation mark दिया तो भी सेम है, अगर हमने सिंगल कोटेशन मार्क दिया तो भी सेम है, ये दोनों हमारा सेम होगा, पहली बात। दूसरी बात, जैसे मान लीजिए अगर हम लोग बात करें इसका एग्जाम्पल इसका दें तो एग्जाम्पल हम लोग दे सकते हैं। जैसे क्या है, हमने लिखा यहाँ पे क्या लिखा भाई, ratnakar लिखा, ratnakar इज द, यहाँ पे देखिए कभी भी कोटेशन को बंद भी करना पड़ता है, एक बात ध्यान रखिएगा। मैंने यहाँ पे लिखा इज द सेम, फिर मैंने यहाँ पे कि डबल कोटेशन दे दिया, ठीक है। तो हमने यहाँ पे इस तरीके से दे दिया और जब हम लोग दे तो देखो दोनों हमारा जो यहाँ पे वैल्यू है वो सेम आएगी। यानी ratnakar अगर फर्स्ट कोटेशन में हम लोगों ने दिया तो भी सेम है, सेकंड कोटेशन में दिया तो भी सेम है, मतलब कोई भी चेंज नहीं होता है भाई, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान में रखनी होगी हम लोगों को। मान लीजिए अगर गलती से डबल दे देते हैं, सिंगल दे देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, क्योंकि आउटपुट हमारा ऑलवेज, जो हमारा आउटपुट देगा वो ऑलवेज क्या देगा भाई, इसमें जो हमारा आउटपुट देगा, एक बार जान लीजिए आप लोग, आउटपुट जो देगा वो आउटपुट क्या देगा, वो हमारा देगा ratnakar ही। क्या देगा, वो ratnakar ही देगा, ना कि कुछ भी और दे। तो दोस्तों चलिए हम लोग चलते हैं डायरेक्ट इसमें बात करते हैं थोड़ा सा, डायरेक्टली हम लोग चलते हैं अपने, अ, I D L A में चलते हैं, I D L A को हम लोग ओपन करते हैं, I D L A को देखते हैं कि कैसे हमारा आ, काम करता है ये, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, एक हम एग्जाम्पल लिख देते हैं भाई, कुछ भी लिख देते हैं, एन ए एम ई हम लोगों ने लिखा नेम, क्या लिखा, नेम लिख दिया, और यहाँ पे क्या दे दिया भाई, नेम इज इक्वल टू हमने दे दिया कोटेशन के अंदर दे दिया तो ratnakar दे दिया, ठीक है, और स्पेस करके क्या दे दिया, U P A D H Y A Y, ठीक, हमने दे दिया ratnakar upadhyay, ठीक है। अब हमने एक हमने वैल्यूएबल यहाँ पे डिफाइन कर ली। अगर देखिए स्ट्रिंग की पहचान क्या होती है, हम लोग जैसे मान लीजिए यहाँ पे डायरेक्ट अगर प्रिंट करते हैं और प्रिंट हमने नेम किया, क्या प्रिंट किया, नेम प्रिंट किया, फिर हमने ब्रैकेट क्लोज किया, सेव किया और रन करा दिया। जैसे इसको हम रन कराएंगे देखिए कंप्लीट ratnakar upadhyay ये सर्च कर दिया, यानी कि हमारा आउटपुट यहाँ पे क्या दे दिया है, कंप्लीट ratnakar upadhyay दे दिया है। लेकिन आगे की अगर हम बात करें दोस्तों, यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे सिंगल कोट्स दिया है, ठीक है, हम अगर यहाँ पे डबल कोट्स दे देते हैं, हमने सिंगल कोट्स तो देख लिया, लेकिन अगर मान लीजिए हम लोग यहाँ पे क्या डबल कोट्स दे देते हैं और फिर इसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से सेव करते हैं और सेव करके हम लोग क्या कराते हैं भाई, फिर यहाँ से रन कराते हैं, तो देखिए फिर भी आंसर वही आ रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि सिंगल कोट्स और डबल कोट्स में कोई डिफरेंस नहीं होता है, दोनों हमारा सेम काम करता, तो ये हमने देख लिया। लेकिन अगर मान लीजिए जैसे हमने इंडेक्स नंबर आप लोगों को पढ़ाया था, तो पढ़ाया था ना स्टार्ट, स्टॉप और स्टेप साइज, तीनों चीजें पढ़ाया, तो देखिए यहाँ पे जो इंडेक्सिंग होती है वो कैसे होती है, इस चीज को हम लोग जानें। जैसे मान लीजिए हम लोगों को प्रिंट कराना क्या, सिर्फ और सिर्फ देखना है कि भाई जीरो नंबर पे कौन सा हमारा जो है कैरेक्टर है, ठीक है, क्या देखना है, जीरो नंबर पे कौन सा कैरेक्टर है, तो हम लोग देख लेते हैं। हमने यहाँ पे प्रिंट कराया, नेम लिखा और हमने स्क्वायर ब्रैकेट को ओपन किया, स्क्वायर ब्रैकेट को यहाँ पे क्लोज कर दिया, ठीक है। फिर हम अपना ब्रैकेट बंद करेंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, फिर हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे सेव किया और क्या किया, रन करा दिया। और जैसे हम लोग रन कराए देखिए हमारा कैपिटल आर आ गया। क्या आया यहाँ पे आउटपुट, सॉरी आप लोगों को थोड़ा छोटा है, बड़ा दिख रहा होगा तो हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं। देखिए हमने क्या यहाँ पे लिखा है भाई, name is equal to ratnakar upadhyay दिया है, ठीक है, और प्रिंट दिया है नेम और इसका इंडेक्सिंग दे दिया है जीरो। तो हमारा आउटपुट क्या आया है भाई, देखिए हमारा आउटपुट क्या आया है, इसका जो जीरो वैल्यू है, जीरो वैल्यू इसका क्या है, आप देखिए, आप यहाँ पे जीरो वैल्यू क्या है, इसका आर है, इसका आर है ना जीरो वैल्यू, तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए भाई, आर आना चाहिए। जैसे इसको हम रन कराते हैं देखिए हमारा आउटपुट क्या आता है, हमारा आउटपुट जैसे ही रन कराएंगे वैसे ही आर आएगा। देखिए दिख रही है ना आपको क्या आ रहा है हमारा आउटपुट, यहाँ आउटपुट हमारा आर आ गया। तो इस तरीके से हम लोग इसकी इंडेक्सिंग वैल्यू को यूज कर सकते हैं। इतना ही नहीं, हम लोग और भी कुछ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए क्या है भाई, हमने तो अभी तक देखा कि, अ, जो है जीरो नंबर पे क्या है, क्या देखा, जीरो नंबर पे क्या है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे फाइव नंबर कर दें तो भी तो हम लोग इसको सेव करके रन करा सकते हैं ना। जैसे ही रन कराएंगे देखिए हमारा आउटपुट क्या दिया, यहाँ पे फाइव नंबर पे क्या है, फाइव नंबर पे के है, क्या दे रहा है, फाइव नंबर पे आउटपुट के दे रहा है। तो देखिए फाइव नंबर पे क्या आएगा, zero one zero one two three four five, यानी कि क्या आ रहा है हमारा, के आ रहा है। तो ये हमारा क्या हो गया भाई, ये हमारा क्या हो गया, इसका आउटपुट हो गया। इस तरीके से हमने देख लिया वेरिएबल। लेकिन अगर मान लीजिए, जैसे मान लीजिए हमने आप लोगों को बताया था कि कोड्स के बारे में बताया था, कोड्स कैसे यूज करते हैं। अगर फर्स्ट में कोड्स लग जाए किसी भी नंबर के तो समझ लीजिए उसके पहले की सारी वैल्यू वहां पे डिफाइन हो जाएगी। अगर लास्ट में लग जाए तो उसके आखिरी तक यानी कि लास्ट तक की सारी वैल्यू आ जाती है। जैसे हम लोग अगर एग्जाम्पल की बात करें तो हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए वन लिया हमने और यहाँ पे कोड्स दे दिया, ठीक है, और कोड्स दे के क्या कराया भाई, हम यहाँ पे रन करा देते हैं। देखिए जैसे हमने रन कराया, ठीक है, हमने रन कराया यहाँ पे, और ये क्या सेव का ऑप्शन दे रहा है, तो हम लोग यहाँ से सेव करेंगे और सेव करेंगे। देखिए भाई, देखिए क्या आ रहा है, हमारा जीरो छोड़ के और सारे वैल्यू को यहाँ पे आउटपुट दे दिया है। दे दिया कि नहीं दे दिया है, बात समझ में आ रही है ना। मतलब क्या हुआ कि अगर हम लोग लास्ट में कोट्स लगाते हैं तो इसका मतलब क्या होता है भाई, वहां पे सारी चीजें लास्ट तक दे देती हैं जिस वैल्यू से हम लोग स्टार्ट करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देख लिया लास्ट में लगा करके। अगर हम लोग यहाँ पे पहले लगा दें कोट्स को, क्या करें भाई, पहले लगा दें और यहाँ पे कर दें सेवेंथ, सेवेंथ कर दिया, तो अब देखिए ये क्या होगा। जैसे ही हम लोग इसको सेव करके रन करेंगे, देखिए हमारा आउटपुट क्या देता है, यहाँ पे ratnakar दे दिया। क्या दे दिया, ratnakar. देखिए भाई क्या है, जीरो से लेकर seventh, one two three four five six seven दे दिया ना। तो ये क्या भाई हमारा आउटपुट यहाँ पे दे दिया। इस तरीके से हमारा क्या होता है, स्ट्रिंग डिफाइन होता है दोस्तों, ठीक है। अगर हम लोग चाहें इसको कुछ और भी नई चीज अगर इसमें करना चाहें, जैसे मान लीजिए अगर हमें चेक करना है, क्या चेक करना है भाई, जैसे मान लीजिए हमें चेक करना है कि इसमें ए अवेलेबल है कि नहीं, सॉरी के अवेलेबल है कि नहीं, तो हम लोग यहाँ पे चेक देखते हैं। अगर मान लीजिए पता करना है कि भाई इसमें के अवेलेबल है कि नहीं है, तो हम लोग देखते हैं के कैसे अवेलेबल है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, x is equal to कर देंगे, ठीक है, फिर के दे देंगे, और के आपको पता है कि कोड्स के अंदर देना होता है, के इन नेम हमने कर दिया, के इन नेम कर दिया, और यहाँ पे क्या प्रिंट कर दिया भाई, प्रिंट कर दिया x को। और जैसे ही हम लोग इसको सेव करके रन कराएंगे, देखिए हमारा आउटपुट क्या आएगा, ट्रू आएगा। लेकिन हम लोग मान लीजिए यहाँ पे कर देते हैं z। मैंने आपको यहाँ पे क्या बताया कि जैसे मान लीजिए अगर हमें चेक करना है कि z है कि नहीं है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, हमने यहाँ पे दे दिया name is equal to Ratnakar Upadhyay और x is equal to z दे दिया। और जैसे ही हम लोग x को प्रिंट कराते हैं, देखिए हमारा आउटपुट क्या आएगा। जैसे ही हम लोग क्या करते हैं और प्रिंट कराते हैं, तो हमने यहाँ पे जैसे ही प्रिंट कराया इसको आउटपुट इसका दिया तो फॉल्स दे दिया, यानी कि भाई क्या है, यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। क्या है भाई, यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अब इसमें एक चीज और हम आपको सिखा दें, जैसे मान लीजिए क्या हुआ, हम लोगों ने एक काम और कर सकते हैं, जैसे हमने दिया a is equal to क्या दिया भाई, कोट्स के अंदर दे दिया ratnakar, क्या दिया, ratnakar दे दिया, ठीक। और फिर हमने क्या किया, b is equal to कर दिया भाई, कोट्स के अंदर क्या कर दिया, उपाध्याय कर दिया, फिर हमने कोट्स कंप्लीट कर दिया। अगर इसे हमें ऐड करना है तो हम क्या करते हैं, c इज इक्वल टू करेंगे ए प्लस बी को कर देंगे। क्या करेंगे भाई, ए प्लस बी को कर देंगे और प्रिंट कर देंगे यहाँ पे क्या, सी। और जैसे ही हम लोग इसको प्रिंट सी करेंगे, देखिए आंसर हमारा क्या आएगा, ratnakar upadhyay हमारा कंबाइंड होके आ जा रहा है। तो इस तरीके से क्या होता है भाई, इस तरीके से हम लोग इसको क्या करते हैं, डिफाइन कर देते हैं, ठीक है। और एक चीज और मैं आपको बताऊं, जैसे मान लीजिए हमने ratnakar upadhyay तो यहाँ पे डिफाइन कर दिया है, ठीक है, हमने क्या किया, ratnakar upadhyay डिफाइन कर दिया। लेकिन अगर मान लीजिए हमें इसी में ऐड एज भी ऐड करना है तो हम लोग एज कैसे ऐड करते हैं, इस चीज़ को मैं आपको बताऊं। जैसे मान लीजिए हमने ratnakar यहाँ पे किया है और फिर हमने क्या दे दिया, एज इज इक्वल टू दे दिया भाई 22 दे दिया, 22 एज दे दिया अपनी। हाँ, फिर हम क्या करेंगे, x इज इक्वल टू करेंगे, x इज इक्वल टू करेंगे और a यहाँ पे प्लस करेंगे, a प्लस करेंगे, ठीक है। A प्लस करके हम लोग एक भाई, अ, स्पेस भी तो देना बहुत ज़रूरी है ना, स्पेस देंगे तभी तो समझ में आएगा। फिर इसको प्लस कर देंगे और प्लस करने के बाद क्या करेंगे भाई, हम लोग s, क्योंकि देखिए इंटीजर से अगर स्ट्रिंग में करना है तो कन्वर्ट तो करना पड़ेगा, एस टी आर करके हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे एज दे देंगे, एज दे देंगे और प्रिंट कर देंगे यहाँ पे। फिर हम लोग क्या करेंगे, प्रिंट कर देंगे भाई, एक्स को क्या करेंगे हम लोग प्रिंट कर देंगे। जैसे ही हम लोग एक्स को प्रिंट करेंगे, देखिए ratnakar 22 भाई ये डिफाइन कर दे रहा है। इस तरीके से क्या होता है भाई, हम लोग क्या कर सकते हैं, इंटीजर टू स्ट्रिंग कन्वर्ट करके हम लोग एज को भी इसमें डिफाइन कर सकते हैं दोस्तों। तो ये हमारा है स्ट्रिंग का इंट्रोडक्शन। अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे इसके ऑपरेशंस को पूरा कंप्लीट पढ़ेंगे, जिसको आगे वीडियो हम लोग स्टार्ट करेंगे दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।